साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है मृत्यु तो निश्चित है। मृत्यु के लिए कोई ना कोई बहाना तो बन ही जाता है। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, अपने पिता को यदुवंशियों के विनाश की सूचना देकर भगवान श्री कृष्ण वन में अपने भाई बलराम के पास वापस लौट आए थे। यदुकुल की स्त्रियों की रक्षा का भार उन्होंने अपने सारथी बाहुक के माध्यम से अर्जुन पर छोड़ दिया था। अब इस धरा पर वो बस अपने भाई के साथ कुछ पल बताना चाहते थे। बलराम एक पेड़ के नीचे बैठे हुए थे। प्राणवान अथवा प्राणहीन, ये देखने भर से पता नहीं चल रहा था। भगवान श्री कृष्ण जी उनकी समाधि को भंग नहीं करना चाहते थे, इसीलिए वो वहीं निकट ही जाकर बैठ गए। अब कुछ ही पल बीते होंगे कि उन्हें बलराम के सिर के पीछे से एक विशाल नाग निकलता हुआ दिखा, जो देखते ही देखते तनिक दूर पर स्थित समुद्र में समा गया। साध संगत जी, समुद्र तट पर वासुकी, शंख इत्यादि नाग एवं स्वयं वरुण देव उनके स्वागत के लिए खड़े थे। बलराम का शरीर लुढ़क गया। बड़े भाई को मृत जानकर श्री कृष्ण जी तनिक दूर जाकर लेट गए। क्या वो जीवन से थक गए थे या उन्हें भी संसार छोड़ने की इच्छा हो आई थी? लेटे लेटे ही उन्हें अपना पूरा भूतकाल स्मरण हो आया। मैया यशोदा की डांट, यमुना का वो तट, राधा रानी के साथ रास, कंस का वध, द्वारिका की स्थापना, रुक्मणी का प्रेम, पुत्र प्रद्युमन, बुआ कुंती, मित्र द्रौपदी, अर्जुन और उसके भाई, महाभारत का युद्ध और यादवों का नाश। अभी उनकी विचारधारा बह ही रही थी कि उन्हें अपने एक तलवे में पीड़ा का आभास हुआ। नेत्र खोलकर देखा तो एक बाण वहां धंसा हुआ था। एक व्याध दौड़ता हुआ आया और कृष्ण जी के पैरों में गिरकर रोने लगा। उसने उन गुलाबी चरणों को अपनी गोद में रख लिया और बारंबार क्षमा मांगने लगा। कृष्ण बोले, रोते क्यों हो मित्र, तुमसे क्या अपराध हुआ है? व्याध कहने लगा, क्षमा करिए राजन, मैं मृगों को मारने निकला था। तुम्हारे चरणों की झलक दिखी, उन्हें मृग समझकर मैंने तीर छोड़ दिया। माफ करना, मैं अभी इस तीर को निकालकर औषधि लगा देता हूँ। भगवान श्री कृष्ण जी ने कहा, रुको व्याध, पहले अपना नाम तो बताओ। व्याध कहने लगा, मेरा नाम जरा है राजन। श्री कृष्ण जी ने कहा, तो मित्र जरा शांत हो जाओ, तुमसे कोई पाप नहीं हुआ और मैं कोई राजा नहीं, मैं तो देवकी और वसुदेव का पुत्र कृष्ण हूँ। कृष्ण का परिचय सुनकर वो व्याध और अधिक दुख में डूब गया। जिसके जीवित रहते ही संसार ईश्वर मानने लगा हो, उसी के ही साथ ये अपराध कर दिया उसने। व्याध हिचकियां लेते हुए बोला, यदि आप वे ही कृष्ण हैं जो मैं समझ पा रहा हूँ तो आप तो साक्षात भगवान हैं। आपको तो मुझ जैसे नगण्य व्यक्ति के बाण से घायल होना ही नहीं चाहिए था, और अब हो भी गए हैं तो बिना औषधि के भी आपका घाव ठीक हो जाएगा, है ना? भगवान श्री कृष्ण जी ने कहा, ऐसा क्यों कहते हो मित्र? क्या कृष्ण मानव नहीं है? उसे भी घाव लग सकते हैं। महाभारत युद्ध में कितनी ही बार मुझे महारथियों, रथियों, यहाँ तक कि सामान्य सैनिकों तक से अनगिनत घाव मिले हैं। ये अवश्य है कि वे सभी घाव जल्दी ही ठीक हो गए, परंतु तुम्हारा दिया गया घाव विशिष्ट है मित्र। व्याध कहने लगा, ऐसा क्या विशिष्ट है मेरे दिए गए घाव में? भगवान श्री कृष्ण जी बोले, ये मेरी मृत्यु का कारण जो बनेगा। व्याध के मुंह से निकला, हे राम! ऐसा लगा जैसे व्याध के सिर पर पहाड़ गिर गया हो। वो व्याकुल होकर बोला, ऐसा क्यों कहते हो कृष्ण? भला मेरे बाण में इतनी ताकत कहाँ कि वो स्वयं भगवान के अवतार का अंत कर दे। भगवान बोले, तुम्हारा बाण महादेव का प्रसाद है मित्र। व्याध के नेत्रों में प्रश्न देखकर भगवान श्री कृष्ण जी बोलते गए, बहुत पहले एक बार द्वारिका में एक साधु आया था। वो जोर जोर से बोल रहा था कि उसका स्वभाव बड़ा क्रोधी है, वो शाप देने में देरी नहीं करता था। उसकी इच्छा द्वारिका में कुछ दिन रहने की है। यदि द्वारिका का कोई नागरिक उसके क्रोध को सहन कर सके तो ही उसे आमंत्रित करे। उस अत्यंत लंबे और पतले साधु के बारे में समस्त संसार जानता है। वो दुर्वासा ऋषि थे। जब किसी ने भी उन्हें अपने घर नहीं बुलाया तो मैं आगे बढ़ा और मैं उन्हें अपने घर ले आया। वो बहुत अद्भुत थे। कभी खाना खाते तो खाते ही चले जाते, दस लोगों का भोजन भी कम पड़ जाता, और कभी एक ग्रास खाकर उठ जाते। कभी अचानक ही सोने चले जाते तो कभी अचानक से उठ जाते। इसीलिए उनके लिए सदैव ही भोजन शयन की उत्तम व्यवस्था रखनी पड़ती। एक बार तो वो शैया सहित सब कुछ जलाकर चल पड़े और थोड़ी ही देर में सोने चले गए। उन्होंने अपनी ओर से बहुत प्रयास किया कि उनकी सेवा में उन्हें कोई कमी दिख जाए, परंतु मैंने और मेरे परिवारजनों ने ऐसा कोई मौका ही नहीं दिया। एक बार उन्होंने बहुत सारी खीर बनवाई। मैं और रुक्मणी उन्हें खीर परोसने के लिए खड़े थे। उन्होंने उस स्वादिष्ट खीर में अपनी एक उंगली डुबोई और बस उतना सा ही खाकर बोले कि इस खीर को अपने पूरे शरीर पर मल लूं। मैंने निसंकोच उनकी आज्ञा का पालन किया। उन्होंने रुक्मणी की ओर देखा। उनकी इच्छा समझ मैंने रुक्मणी को भी खीर लगा दी। इसके बाद वो बाहर आए और एक रथ के घोड़ों को हटाकर उसमें रुक्मणी को ही जोत दिया। जैसे अश्वों पर कशाघात होते हैं वैसे ही रुक्मणी को भी कशाघात सहने पड़े। द्वारिका की विथियों पर उस रथ पर बैठे हुए वे साधु रुक्मणी की पीठ पर प्रहार करते हुए चले जा रहे थे। अंत में वो उतरे और पैदल ही एक दिशा में चलने लगे। हम उनके पीछे भागे।
वो एक जगह पर जाकर रुके और रुक्मणी से बोले कि तुम्हारी परीक्षा पूरी हुई। घावों को जल्दी से ठीक करने के लिए औषधि देते हुए उन्होंने उसे अनंत आशीर्वाद दिया और मुझसे बोले कि मैं तुम्हारी परीक्षा ले रहा था। संसार ने तुम्हारी उदंडता को कई बार देखा है। अपनी माता और ग्रामवासियों को संतान से लेकर पापी राक्षसों, असुरों और अन्यायी राजाओं का वध करते आए हो। तुमने सदैव अपने मन की ही की है। आज संसार ने तुम्हारा विनय भी देख लिया है। मैं तुम पर प्रसन्न हूँ। आगे एक महायुद्ध होने वाला है। मुझे ज्ञात है कि उस युद्ध में तुम्हें असंख्य बार असंख्य घाव लगेंगे और तुम उनका प्रतिकार भी नहीं करोगे। अतः शरीर के जिस भी अंग पर तुमने खीर का लेपन किया है, वो घावों को सहन कर लेगा। वो बहुत जल्दी ही भर जाएंगे। परंतु कृष्ण, तुमने अपने तलवों पर खीर नहीं मली। चलो ये भी ठीक हुआ, तुम्हें भी एक बहाना मिल जाएगा। व्याध, जो अपने हाथ से माधव के तलुओं से निकलते हुए रक्त को रोकने का प्रयास करते हुए उनकी बात सुन रहा था, बोला, बहाना कैसा कृष्ण? और तुमने कहा था कि मेरा बाण महादेव का प्रसाद है, वो कैसे? भगवान बोले, मृत्यु तो निश्चित है न मित्र, मृत्यु के लिए कोई ना कोई तो बहाना चाहिए ही। मेरा जीवन पूरा हुआ, जिस उद्देश्य के लिए मेरा जन्म हुआ था वो पूरा हुआ। वो साधु, वो महात्मा दुर्वासा ऋषि महारुद्र के ही अंश थे। उन्होंने ही मेरे पूरे शरीर को निरोगी होने का आशीर्वाद दिया था और एक स्थान छोड़ दिया था ताकि मेरी मृत्यु को मार्ग मिल सके। इसके बाद व्याध ने कहा, तो क्या आप सच में मर जाएंगे? फिर संसार का क्या होगा? भगवान बोले, संसार तो मेरे होने से पहले भी था मित्र, और मेरे जाने के बाद भी होगा। धर्म की स्थापना हो चुकी है, मेरा उद्देश्य पूरा हो गया। जीवन नश्वर है, पर धर्म और अधर्म का युद्ध शाश्वत है। पूर्व काल में भी जब जब धर्म की हानि हुई, कोई ना कोई आया था। भविष्य में भी जब जब पुनः अधर्म प्रबल होगा, कोई ना कोई किसी अन्य रूप में आएगा ही। अब तुम जाओ मित्र, बहुत बोल लिया मैंने, जीवन भर बोलता ही तो आया हूँ। अब मैं केवल शांति चाहता हूँ। जाओ, तुम अपने मन पर कोई बोझ ना रखो। जाओ, तुम्हारा कल्याण हो। साध संगत जी, मृत्यु तो हर एक के निश्चित है। मृत्यु के लिए कोई ना कोई बहाना बन ही जाता है। अगर आज की ये साखी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.